ग्रावाज बुटिक पमिजार संगम हॉल के पीछे क्वरी रोड फिनिक्स बे ग्राहकों को अपनापन वाला एहसास देता शानदार लोकेशन बिना जंचेट की पार्किंग सुविधा खुशुरत महौल में एक से एक साड़ी कूर्ती इंडो वेस्टन रेसेस स्टिस्ट और अन्टिस्ट को आराम से परक्ट कर हरिदार कीजिए केमत भी ऐसी कि आप मुस्कुराते हुए अनेको सूट्स नायरा कट गाउं और नियो फ्रेंडी कपडों को पसंद दरूर करेंगे मार्च आठ सो रुपे से हाई क्वालिटी सूट्स की रेंज और क्वालिटी से बिल्कुल समझाता नहीं आपके खुशी ही हमारी सेवा सुबा दस बजे से शाम साथ बजे तरद रागाज बुटे क्वालिटी की गारंटी ही हमारा विश्वास रागाज बुटे हलो आपके एक्सरे होता है हमारे पास दोनों है इसमें 2D X-ray भी है और इसमें 3D X-ray भी है 2D X-ray में आपको नॉमल है सिर्फ 2 Dimension देखते हैं 3D में वॉल्यूम देंसिती सब हम इसमें चेक कर सकते हैं इंप्लांट प्लेस्मेंट में और सर्जरी में और मेजर सर्जरी में यह बहुत ही एफेक्टिव यह नहीं कि हम नॉमल फसिलिटी देते हैं हम सबसे लेटेस्ट फसिलिटी देते हैं जो आपको इंडिया में अबरॉड भी जाओगे तो आपको बहुत सारे क्लेनिक्स नहीं मिलेंगे यह नहीं प्लेस्ट इंडिया नहीं में अप्लेस्ट इंडिया नमस्कार मैं इतानियूस अन्डिया नहीं प्रिंटी फोर्ट इवन में आप सभी का स्वागत करती हुए Central Government Health Scheme CGHS के सेवाओं को अंडिमान में भी मुहया कराने के लिए लोटे Living on the Edge NGO की तरफ से प्रशासन को धन्यवाद कर रहे है लोटे के Founder Director Abhayji ने कुछ महिने पहले ही इसे अंडिमान में लागू करने की गोहार लगाई थी इस प्रपोजल के पास होने से द्वीपों के कई लोगों को फाइदा होगा इसी उपलक्ष में अपनी खुशी और धन्यवाद व्यक्त करना चाहा रहे हैं चलिए हमारे रिपोर्टर यामिन जी की ये रिपोर्ट देखते हैं नमस्कार मैं यामिन न्यूज अंडमान 247 में आप सभी का स्वागत करता हूं आज हम एक बार फिर आए हैं Living on the Edge के फाउंडर प्रेजिडेंट श्री अभे कुमार जी के दफ़ता जहां पे अभी कुछ महीने पहले ही आप लोगों ने हमारे ही चैनल पे देखा होगा जहां पर इन्हों ने केंद्रे सरकास स्वास्ता स्कीम CGHS Central Government Health Scheme की जो फैसलिटीज थी उसको यहां पे अंडमान निकोबार में भी महया कराने की अपील लगाई थी हमारे चैनल में भी उन्होंने अपने बातों में इस चीज का जिक्र किया था और मैं आपको बहुत ही खुशी के साथ यह बताना चाहूँगा कि आज अभे कुमार जी भी काफी खुश होंगे क्योंकि हमें जानकारी प्राप्थ हुई है कि यह जो मांग थी इस मांग को एकसेप्ट कर लिया गया है हमारे अडमिनिस्टेशन दुआरा 12 सितंबर को अभे कुमार जी ने अडमिनिस्टेशन में एक लेटर दिया था जहां पर उन्होंने यह रिक्वेस्ट किया था कि अंडमा निकोबार में जो तमाम जो लोग हैं खासकर पैंशनर्स हैं और जो सरकारी नौकरी में नियुक्त हैं उन सब के स्वास्त को लेकर उन सरकार में और अभी 13 नवंबर को इन्हें रिप्लाई मिला है कि इस स्कीम यह जो प्रोपोजल था इसको एकसेप्ट कर लिया गया है तो यह दूविपो में जितने भी सरकारी करमचारी है उन सब के लिए बहुत बड़े खुशकवरी है कि अब हमारे अंडमा निकोबार में इसकी जो सुविदाएं हैं वो हम सब को प्राप्त होगी जिसके लिए हम सर को भी धन्यवाद करते हैं जिनोंने ये इनिशेटिव लिया था और कई लोगों के तरफ से इस और कदम बढ़ाया गया था तो लोटे की तरफ से भी इस पर पहल की गई थी और उसी खुशी को ज रुपकामना या और बहुत बढ़ाई की अंडवानिको और अडिनिसेशन के अंदर में जितने भी पेंशनस हैं आज के डेट में उनको ये सुविदा सरकार के त्वारा केंद्र सरकार द्वारा 13 नॉवंबर को एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसके तहत यह जो CGHS का फिजिलिटी है उन सबको मिलेगा यह मुहीम हमने लोटे के तरफ से एक सप्टेंबर को मैं CSR से मिलने गया था तब मैं उनके सामने रखा था और उनने बोला कि बहुत important issue है और मुझसे पहले भी काफी लोगों नहीं यहां के दीपों के सांसाध विपक्ष के भाजपा के बड़े लेडर बहुत सारे NGOs और बहुत सारे different parties के लेडर के तरफ से भी अप्रोच गया था मैं नहीं कहूंगा कि यह केवल हमारे लोटे के तरफ से हुआ है अप्रोच यह काफी अब बहुत दिनों से पंडिंग था बहुत लोगों का डिमैंड था पर बहुत administration के तरफ से बहुत proactive इसके reply आया एक सप्टमबर को दिपो के मुख्य सचीव सर से मिला था उसके बाद 12 तारिक को मुझे reply आया था administration से कि यह बहुत genuine demand है और इसको concerned department के थू से central government को हम process के लिए भेज रहे हैं और बहुत खुशी हुआ यह देखके कि 13 तारिक को एक government of India के तरफ से notification आया अंडवा निकवार में जितने भी रह रहे हैं पेंशनस हैं उनको यह cdhs का जो facility है वो उनके तरफ extend किया गया है तो क्या यह सर्फ pensioners को मिलेगा जो बाकी सरकारी कमचारी है उनको नहीं मिलेगा सर्फ बिल्कुल मैं यह कहना चाहूंगा कि हमने जब सरकार से और administration से request किया था यह उनके साथ सम्मुख हमने रखा था कि जितने भी government employees हैं और pensioners हैं और cdhs के अंदर में काफी लोग आते है जैसे journalist हैं वो भी आते हैं और नेता हैं वो लोग भी आते हैं उन सबको comprehensively जो भी उसके criteria को fulfill करते हैं सभी को मिलना चाहिए इसमें तो अभी के order के साब से जो notification 13 तरीका है 13 नवंबर का उसके साब से pensioners को दिया जाता है पर मेरी जहां तक समझ है यह pensioners को दिया जाता है तो उनके अलवा बाकी जो भी employees है यह cover up सुव मोटर में होना चाहिए अगर नहीं होता है तो मेरे खाल से जब एंडोस होके administration के पास आएगा तब यहां के administration जो है इसको बाकी employees के लिए भी रागू करेगी अगर वैसा नहीं होता है तो हम दुबारा से government से अन्रोद करेंगे कि आप सभी को comprehensively जो भी इस scheme के अंडर में आते हैं सभी कोई को इसमें incorporate करें मैं administration से और सरकार से अन्रोद करूँगा कि यह comprehensively जितने employees है उनके लिए भी जल से जल लागू हो और पूरे दीपासियों को यह उनको इनका हग बनता है actually में और मिलना भी चाहिए बिल्कुल सबको सर यह जानना चाहरा था कि जो cghs का जो scheme है यह सिर्फ सरकारी hospital पर लागू होगा कि इसके जो सुविधा यह हम दीपासी private hospital से भी ले पाएंगे यह जहां तक मेरी जानकारी है I may be wrong as well पर जो भी emperialed hospital है central government health scheme के अंडर में जितने भी emperialed hospital है whether it's a government hospital और a private hospital क्योंकि अंड जो emperialed private hospitals हैं बड़े-बड़े hospitals हैं या फिर institutions हैं जहां पर on payment आपको देना पड़ता है और अगर वो emperialed होते हैं cghs के scheme के तहित में तो वहां पर आपको फूरा सुविधा इसमें मिल जाएगा और cghs का कोई ऐसा अलग से अस्पताल है या cghs किन किन जगह पर कहां पर संपर कर सकते हैं इस बारे में तोड़ा बताईए यह तो administration के तरफ से में मेरे खाल से एक window यह लोग open करेंगे यहां पर कि जो card बनता है जो cghs को employees को जिनको card जिनके तहत दिया जाता है वो card इनको issue किया जाएगा और उसके बाद ही जो emperialed hospital का list है इनके पस आए जाएगा और वहां पे लोग treatment ले पाएंगे यह पूरा list available होगा जो once this facility get started यह पूरा का पूरा एक streamline हो जाएगा उसके बाद सब को पूरा का पूरा जानकरी आ जाएगा और इसके तहत में अगर कहीं पर जानकरी कि किसी को महिया कराने पड़ेगी we'll take this opportunity with the administration कि हम public के बीश म awareness पर create करें इसको लेगे Sir I am sure कि आपका यह आज हमारा यह episode देखने के बाद में हमारे कई सारे दर्शक होंगे जो जाना चाहेंगे इसके बारे में और detail में बात करने के लेगे तो क्या हम उनको आपका number दे सकते हैं बिल्कुल दे सकते हैं और आज के date में मुझसे जादा google और whatsapp और जो social media है वहाँ पे काफी सारे इसके बारे में contents available हैं still अगर किसी के बारे में जैसे कल रात कोई मुझे करीबन 10-10.30 बज़े रात के समय भी मुझे call आया था इस ही को बात को लेके सर हम काफी समय से इसका wait कर रहे थे जिनोंने call किया था उनके फादर का देहानत हो गया था कुछ मेने पहले और वह सीजेचस में नहीं cover up हो रहा था बहुत लंबा उनका treatment चला था और उनका पूरा जो जीवन का कमाई था पूरा का पूरा बरबाद हो है तो उसमें cover up होगा तो धन्यवाद दे रहे थे मैं बोला देखिए यह हमारा अपना personal लोटे का केवल effort नहीं है काफी लोग का effort था और यह हमारा भी उसमें एक चोटा से योगदान था जिसके वज़े से government ने चिसको मान लिया मैं सभी जो भी इसके लिए जिनोंने अपन सही हो किया या फिर इसके लिए effort लगा है सभी को शुब कामना ही देता हूँ सभी को अभी अभी ननन करता हूँ कि आप सबके joint effort से सरकार ने हमारी यह जन्मीन जो मानती उसको मान लिया है हम भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद करेंगे और साथ ही उन तमाम संस्थाओं को और उनके जो इन चार्ज हम उनको भी धन्यवाद करेंगे जिनोंने इस बहुत ही जरूरत मंद मांग को दूवी पासियों के लिए मुहाया करवाई है और हम धन्यवाद करेंगे हमारे प्रसाशन को जिनोंने इसे काफी गंभीरता से लिया और खुशकबरी की बात है कि बहुत जल्द हमारे दूवीपों में भी मुख्य भूमी की तरह सेंट्रल गवर्मेंट हेल्स कीम यहाँ पे लागू हो जाएगी जिससे हमारे दूवीप में स्वास्त को लेकर काम होते रहे तो फिर जो इतनी सारी परेशानिया आए दिन हम सोशल मीडिया में देखते रहते हैं कि लोगों को स्वास्त के इंदरों से कई सारी जो परेशानिया होती है उससे छुटकारा मिलेगा इसी उमीद के साथ और कैमरा परसन दिपिका सोनी क साथ में यामीन नियूज अंडमान 247 नमस्कार हम उम्मीद करते हैं कि CGHS के हमारे द्वीपों में सुवीधा मिलने से द्वीप वास्यों को बहुत फायदा होगा अगर आपको हमारा ये एपिसोड सुचनात्मक वग्यान वर्धक लगे तो करीपे लाइक शेर बास सब्सक्र करते हैं